अब बात करते हैं पाकिस्तानी टीम की जिसने सिर्फ 96 रंस देकर पूरी सिरी डंकन टीम को आउट क्लास कर दिया वहाब रियास चार विक्टे ले उड़े जबके हारू सहेल भी तीन विक्टे लेने में काम्याब हो गए दूसरी इनेंग्स में ओवराल पाकिस्तानी टीम की पर्फार्मस बहुत अच्छी रही पाकिस्तान को जीतने के लिए 317 रंस का हदफ दरकार है अब देखना है के पाकिस्तानी टीम सिरी लंकन तौफानी बॉलंका मकाबला कर पाती है के नहीं एक दिन का खेल अभी बाकी है पहले सेशन में तीन पाकिस्तानी शाहीन अपने विकट खो बैटे हैं लेकर ये बात मानने वाली है के पहली इनेंग्स में लेकर ये बात काबले स्ताइश है के दूसरी इनेंग्स में पाकिस्तान की पर्फार्मस नहायत ही उंदा रही पाकिस्तान ने सिर्फ 96 रंस देकर पूरी टीम को आउट कर दिया बहाब रियास जो के चार विक्टे लेने में काम याब हुए और हारे सहेल भी तीन विक्टे ले उड़े आखरी दिन का खेल बाकी है अब देखना है कि पाकिस्तानी बल्ले बास कितनी उम्दा परफॉमंस का मुझाहरा करते हैं ताके इस मैच को फाइनल मराहल तक ले जाया सके कवी अमीद है कि इन्शालला पाकिस्तान मैच ये जीच जाएगा